नमस्कार जी नेपाल नियुज मां स्वागत्छा मौ सोनू थापा शुरुगरों प्रमुक समचार का सिर्षे घरुबाट सानार मजोला उध्यो घरुने पाल को अर्था तंत्र को मेरु डंड भये को रास्ट पति पोडेल को भनाई ठूला चुनोगती समाधान गर्ने बलियो आधार उधम सिल्ता भये को दाबी कोशी प्रदेश सरकार लाई दियेको समर्थान फिर्ता नलीने एमाले को निर्णाया परदेश सरकार वाट फिर्ता भये पनी समर्थान भने जारी राजे का निति गत्रोटी का कारण उपभगता हरू अन्यायमा परेको उपभगता वाधिकारी कर्मी हरू को भनाई बजार को एका अधिकार नियांत्रन गर्न राजे गंबीर हुनू परने जिकीर गाजा सहर लाई घेरे रद्वी भागमा विभाजन करने इस्राइल को भनाई भीशर आक्रमन जारी राखने रा उत्तरी गाजा र गाजा सहर मा जमिन आक्रमन जारी गरने रफी पापिस्चकव खेल का लागी राष्टे फुडवल टोली पर सिच्छन मा बेस्त दोसरो चरण अंत्रकत नेपाल ले एमन्र युएई संग पर्तिस्परदा गरने अब समचार बिश्थार मा राष्टपती रामचंद्र पोडेल ले नेपाल मा लगानी का लागी अंतराष्टिये उध्योगी ब्यापारी लाई आउभान गरनु भायको छ आजा कार्मणों मा एसिया प्रसांत छेत्रिये उध्योग बानिजे परिशंको सम्मिलन उद्घाटन गर दै राष्टपती पोडेले नेपाल मा किर्शी परेटन र उर्जा छेत्रमा लगानी का लागी अंतराष्टिये उध्योगी ब्यापारी लाई आउभान गरनु भाय नेपाल मा लगानी का छेत्र बढ़ दै गये को र लगानी सहच बनावना का लागी कानू निर्मान भई रहे को वहाले बतावनु भयो वहाले आर्थिक विकास को तीब्र चाहाना बुगे को नेपाल मा रहे को किर्शी जल सुरोत परेटन जस्ता प्रचुर प्राकृतिव सुरोत र साधनलाई उंतराष्टे जगत संग जोडना लगानी र व्यापार का छेत्रमा धेरे अवसर रहे को उल्लेक करनू भयो नेपाल मा लगानी का अवसर बढ़दई गया चान। लगानी सहज बनाओने खानून अरू निर्वान भईशके का चान। नेपाली विद्यूत को बजार अवा भारत्र बंगला देश पनी बंदई चा। विद्यूत भ्यापार का छेत्रमा पछिला दीन मा भय का प्रगति जलबिद्यूत मा लगानी गरना चाहने उद्यमी का लागी महत्तो पूर्ण अवसर खोले को चा। मो यसे ही संदर्व मा नेपाल को जलबिद्यूत को छेत्रमा लगानी गरना तपारू सबैलाए अवहान गर्दा चा। नेपाल विश्व सान्तिका महनायक गउतम को देश मात्र होई ना यो शर्वच्च सिगर सगर माथा लगायत अनगिंती इमस्रिंखला को पनी देश हो। प्राकितिक विवित्ता युक्त नेपाल ले परेटन चेत्र को विकास को प्रचूर संबाव ना भोके को छा। यसमा आज हुने लगानी ले भोली पर्तिफल द देने छा। सूचना प्रविदी उत्पादन मूलक उद्योग किशी जन्य उद्योग नेपाल मा संभावना भवेका अन्य छेत्र हुन। मो यहां अरलाई इछेत्र मा पनी लगानी बढावना आग्रह गर्दा छू। अउनुस संक्षगई कामगरम अमरा अंतरद्रिष्टी बानों र एक अरकाल आई अमरों बेवसाया, अमरों समुदाया र अमरों संसार मां सकारात्मक प्रभापार्ना प्रेधित गरूं। आपनों भनाई अंतरद्रिष्टी बानों आग्रह गर्दाद्रिष्टी बानों र एक अर्था मंत्री डांक्टर प्रकार्शरन महतले, नेपाल मा लगानी को बाताबरन बंदे गवाय को भंदै लगानी गर्ना आउवहां करनों भयो. वहाले अहिले मुलुक को अर्थातंत्रा सु ध्रीडा बंदै गवाय को र लगानी को उचित अबसर्ट सिर्जना भः को पताऊनु भयो. and we had gone through difficult period of huge earthquake and of course covid and external situation which also did not help us. but I think we are now in right shape tourism is getting better we are working on infrastructure which is very important for taking Nepal's development and the opportunities that we have in the future therefore I think this conference is happening in opportune time and we have very good track record of investment those who have invested in Nepal has done pretty well nobody had to gone through losses they are making profits in coming days opportunities is even better in the climate context I think global community and businesses and also multilateral agencies are looking towards Nepal to invest in renewable energy we have huge potential in hydropower we already have a very good ecosystem of Nepal investors asia asia and asia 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 and asia asia कोशी परदेश का प्रमुग सचे तक रेवती रामन भंडारी ले जानकारी दिनो भयो वहाले सरकार लाई दियेको समर्थन ततकार लाई फिरता नलीने तर प्रमुग परतिपक्ची दल का रूपमा प्रदेश सभा बैठाक मा बसने निने भाय को पताऊनो भयो अचि निने मुदे जाला आल सरकार लाई दियेको समर्थन फिरता नलीने निने गरी। आई विश्वास को सरकार बढ़जे आमें फिरता भायों तर दियेको विश्वास को मत से अईली लाई कायमे राखने निने गरी। विश्वास को मद्धिय को विश्वास मत कायम राखने, हाला कायम राखने ने गरेगा शों और आजा पस्तु दोने या त्मुर पस्तु दोने बजेर सम्मंदी जुन अध्या देश्चा तेलाई सुकृति प्रदान गरना समस्द दले सहयोगरने अजाई का मिती बाट नेकपा एमाले समस्द दल को चाहिए प्रमुक पर्ति पछ्छेमा राखने नेणेले एमाले का 49 जना प्रदेश समस्द हरुको समर्थन मा कोशी प्रदेश मा केदारकार की नेत्रीतोमा प्रदेश सरकार गठन भाये को थियो एमालेले समर्थन फिर्ता लीने बित्तिकै मुखे मंत्री के दारकार कीले पुन विश्वास को मत लीनुपने अवस्तार रहे को थियो गठवंधन दल का माउवादी केंद्र र नेकपा एकेकरी समाजबादी बाट प्रदे सरकार मां मंत्री निउक्त गरिये पछी असंतुष्टी जनावदे एमाले प्रदे सरकार बाट बाहिरिये को थियो जाजर कोड भुकम्प मा घायते हरुको उपचार का लागी नेपाल तरुन दल ले रक्तदान गरेको छ भुकम्प बाट भयेको धन जन को छेती प्रती दुखा बेक्त गरदाई तरुन दल ले बर्दो रगत को अभाब परिपुर्ती गरने उदसेले आज भिर्कुटी मंडप प्रांगण मा ब्रहत खुला रक्तदान कारेकरम गरेको जना आयेको छ रगत को अभाब भयेकाले आफनो तर्फबाट तेसलाइ कम गरन प्रियास सोरूप रक्तदान कारेकरम को आये जना गरेको तरुण दल का अधक से बिद्वान गुरुंगले जानकारी दिन उभायो वहाले भुकमप पिडित का लागी आर्थिक संकलन गरेको रसहयोग गरने बताऊन उभायो तरुण दल के निभायो डिद्वान गरेको पिडित का लागी जिवान दान गरेकों लागी बढ़िनना मिर्थिव भाई गा जो प्रतिता हमरो आथश कर जनी है जती परिछेटी गवरोर जती ची सेटी भागेश हो न विस्विला इत मितंता लूह माचा अथिससोंगूरृ न आविन्य दो आर मलाग से तो आपनरा अमिल आख संगूरृ न आपनरा इसो पर आख सिर्म रक्तदान मां कार्टमंड उपतेकामा रहेका विधिहार थी यूबा सहभागी रहेका थिये राष्टिय भुकम्प मापन तथा अनुसंधान केंद्र का अनुसार तीन बर्ष एता पच्छिम नेकप्याल का विभिन छेत्र मां निरंतर भुकम्प का धक्का पढ़न थालेको छ गत असो 16 गते बजांग मां एके दिन गयेको 6.3 रा 5.3 मेंगनिचुट को भुकम्प पची लगतार जसो नै त्यो छेत्र मां भुकम्प जाने करम जारी छ जसको कमपन्न कार्टमंडो सम्मा राम्रे महसूस करियेको थियो तेस अकी बैसाख मां बाजुरामा गयेको भुकम्प पणी सबै लाई अगवत नाई छ एक रिपोर्ट सुक्रबार मद्दे राती जाजर कोट केंडर विंद वायरा 6.4 मेंगनिचुट को भुकम्प को धक्काले काटफ़न पनी हलियेक थियो लाम समय देखी संचित 8 मेंगनिचुट माथिको महा भुकम्प को सक्ति 15 नपाल को जमिन मुनी संचित छ तो बाईरीन 8 मेंगनिचुट बरावर को भुकम्प एकेचोटी जानो परने हुनच पचिल्लो समय गई रहेका 6 मेंगनिचुट बरावर का भुकम्प एले महा भुकम्प को सक्ति को एक छेवपनी बाईर निश्कि दैना किनो भने 8 मेंगनिचुट को भुकम्प को सक्ति संचित छ 7 त्रेक्टर का 22 बुकम्प जानो पर्द छ त्यस्ते 6 मेंगनिचुट को जाने हो बने 1024 अट भुकम्प गयमा बल लैयोट आठ मेंगनिचुट बरावर को भुकम्प को सक्ति बाईरै निश्किन छ अजकम 5 मेंगनिचुटको भुकम्प मारफा तिव शकिने हो बने 22,000 औत बुकम्प आउनु पत्छ जती कम म्यागनी चिटको भुकम्प जानच तेटी गुणा धेरे भुकम्प को संक्या बड़ेर जाने परतो छ तर ती भुकम्प पराकम्प का रुपमा नवय भुकम्प के रुपमा जानवरने हुँच नेपाल को पस्चिमी भुग अरुबमा 500 बर्चत देखी त्यो सक्ती जमेन मनी पसी रहकाले पने खत्रा बड़ेको हो अईलेका भुकम्प ले दरार पईदा न गरायकोर सक्ती न बायरेका कारण अब को के दिन भित्रने पस्चिम नेपालमा और को मद्देम खालको भुकम्प जाने संबावाना रहको पनी भुकम्प बिधर ले बताऊदे आयका छन गईको सुक्रबार को भुकम्प पची जाजर कोटमा निरनतर पराकम्प अरू जाने क्रम जारीर आयको छ आज बिहाना 10 पजेर दस मिनिट सम्म जाजर कोटमा 322 उटा पराकम्प मापन गरेको राष्टे भुकम्प मापन तथा अनसंदान केंद्र ले जानकारी गरायको छ इमद्दे चार मैंगनुची उट देखी मातिका साथ पराकम्प मापन गरेको केंद्र ले जनायको छ जाजर कोटमा गयको भुकम्प पची एति वेला कसीको आलोचना नसुन्दी प्रधान मंत्री पुष्पकमल दाल भुकम्प गयको वलिपल्ट ब्याने प्रभावित छेत्र पुगेर पिडी तरलाई स्थान्तो न दियेका थिये सरकारले एकद्वर्ट प्रणाली मार्फत सयक संकलन गरी वितरन गरने निड़य पनी गरेको छ छीतो छरीतो डंगले सयक को तत्परता देखायको मावसुस पिडी तरले गरेका पनी छन रहात बितरन सयक संकलन लगायत का पिशालाई सबैले अभ्यान का रुपमा सयक करेको तेखिनु आपतकालीन अवस्तामा हामी एक उन्चों मन्ने सु संदेश पनी हो छेती कती बेला काहा उन्चों मन्ने कुरा निश्चीत हो देना तर राज्जे सदें तयरी अवस्तामा रहन बाटा चुकनु हो देना मानव्वे विपतिका एस्ता घटना को समय में व्यवस्तापन गरनु राद तथा उद्धार टोली सतर प्रावनु जरूरी देखिन्च जाजर्खोट फुकम्पमा सरकार को परिपकोत्ता तुलनात्मा कुरुपमा सराहन ये छ एस्ता घटना बारंबार दोरीने आकलन गरेर पविश्यमा थाप ससक्त योजान साइट पवतिक तथा मानव्वे छेते रोकने परिष्टिति बनावनु जरूरी देखिन्च जीने फाल फॉर के टेलिविजन का लागे विक्रम दाहाल काठफान डवू नेकपा एकिकिरीर समाज बादिले जाजर कोड केंद्र बिंदु भायर गएको भुखमपमा उतार रहात लगायत का सहयक का लागी उपमाहा सची परकास ज्वाला को नेत्रीतोमा कारेतल गठन गरेको छ आज पार्टी कारले आलोक नगरमा बसेको सचीपाले बैठकले पार्टी का तर्फबाट अनुगमन रज सहयक का लागी ज्वाला को नेत्रीतोमा अमर्थापा नंदा चापागाई धन बहादुर बुडा लगायत सहीत को अनुगमन रहात तथा उदार कारेदल गठन गरेक वैठकले पार्टी को कारे करता बाटा आर्थिक संकलन गरी सरकार को केंद्री रहात कोष मा 25 लाख जम्मा गरने निर्णे गरेको छबने पार्टी का मंत्री हरु सामस धरु रजनपरती निदी एबं राजनितिक निउक्ति मा गये का हरु बाटा 15 दिन को पारिस्षारमिक पार्टी कोस्मा जम्मा गर्न निर्देशन दियेको पार्टी परचार विभाग प्रमुख जगनात खती ओडाले जानकारी दिनु भयो। कार्य करतारु बाट आर्थिक सयोक संकलन गरी केंद्रिया सरकारकोप केंद्रिया प्राकिर्तिक प्रकोप प्रता रात उद्धार कोस्मा 25 लाह रुपयां पार्टी काप्तर हो बाट प्रदान गरने निर्णाय गरे को छे। इसको श्रोप आमीले पार्टी कारे करता हरू बाट आर्थिक स्वयक संक्लन गर्देई त्यां बुजाउने छाँ यह प्रविजन का लागी हम्रा पार्टी का मंत्रियरू केंदी संग्य सरकार र प्रदेश सरकार का मंत्रियरू शाम्षादरू र जन प्रत्विदियरू एबं राजनितिक निविक्तमा जानुवएका ब्यक्तियरू बाट पंद्र दिनको पारिश्रमिक वारले यो राहत उपसार कोश्मा पार्टी को कोश्मा जम्मागर्णू उने छा बन्ने निर्णाय गरेका छों र एई समन्दमा भुकम्प प्रभावी छेत्रको उद्धार कारिया राहत पुनरिस्थापना आधि जस्तो बेवस्थापन कारिया इस सबई कारियमा सयोग समन्य र अनुगमन गर्णको लागी पार्टी ले कार्य दल गठन गरेकोश्य पार्टी को त्यां उपस्तित्र अन अईले नेता अरू फिल्ड वा खटीरणवा अचा करणाली प्रदेश का जिल्ला का देरे कारे करता अरू फिल्ड मा उनन्चा ठप एवटा अनुगमन समिति बनाय कोश्य त्यास मा प्रकाष ज्वाला अवरोप मा आश्य चीफ ले संग्योजन गर्नो उने चा कार्य दलमा अनित अशेगरी शाम्चत अमरवादुर थापा येशेगरी शाम्चत मंत्री नंदा चपाई येशेगरी शाम्चत दनवादुर बुडा येशेगरी प्रदेशको शाम्चत कल्याणी खणका रा पाटी का प्रदेशका सची बनोंचा कृष्ण विशी ठागेंद्र प्रकाश्पुरी आमरो पाटी को केंद्रे नेता उनोंचा रुकुम र जाजर कोट जिल्ला का पाटी अधक्षे रुष्ट को यूटा अनुगमन और रहात तका उद्दार कार्य का लागी तेसको ब्यवस्ता पन स्वयोग समन्य अनुगमन का लागी यो कार्य आधिवस्तन को संदरव मां हमी अव अव माग मां माधिवस्तन गरने वन्नी टुंगू मां ता पहले पुगे का तियों यूँँएषको ब्यापक तैयारी का लागी आज आमीले क्या घाई गरना शके नों समय का अभाबले र अव क्यक दिन पथाड़ी को बईठकले अरु मादकुमार नेपाल लगायत को पंद्र जाना। सदस्यरू ओली देखी चीन यह कम्निस्ट पाइटी को निमंत्रणामा चीन ब्रहमध मा जावे उनुछा। आमरो वैटकले यो ब्रहमध मा जानुने पाइटी अधक्छे रात्यो ब्रहमध टोली लाई ब्रहमध को शपलता को लागी ब्रहमध उपलवदी मुलस बनोस रा दुई देश का कम्निस्ट पाइटी यह को बीज मा अत्यनते गनिस्टा सवार्द पुडश्रमंदा विकास गर अभियान लाई शपलता पुर्वक संपन गर्ने प्रती धनेबाद परकट करेको छो राष्टिय सोतंद्र पाटी राशोपा को केंद्रिय समेती र समसदिय दल को समिक्त बईठक इस्तगित भायको छो यही कार्तिक 22 रा 23 गते मदेश परदेश मा बसनेगरी तय भायको समिक बईठक इस्तगित भायको राशोपा का उपसभापती डिपी अर्याले बताऊनों भायो गता सुक्रबार राती जाजर कोड को रामी डाडा केंद्र भायको भुकम्प का कारन बईठक इस्तगित गरियेको वहाको भनाई छो पाटिको राजनितिक बईचारिक दस्ता बेज माथी विचार विमर्ष र प्रथम महादिवेशन को मीती तय गर्ने बईठक को एजेंटा थियो उपभगता अधिकार कर्मी हरूले राज्ये का नितिक तुरिटी का कारन उपभगता हरू अन्यायमा परेको बतायका छन सिहादर्बार मा बसेको पर्तिनीदी सभा अंतरगत को उध्योग बाणिचे रस्रम तथा उपभगता हीत समेती को बईठक मा उनिहरले राज्ये को निति नियम कमजोर हुदा उपभगता हरू अन्यायमा परेको बतायका हुन उनिहरले उपभगता अधिकार का लागी समसदिय समीती हरू ले पठक पठक बिभिन्न निर्णे लिदापनी कारेनेन हुना नसकनू दुखत भईको बतायका थिये बैठक मा उपभगता जागरन अभियान नेपाल का अधक्षे क्रिश्न परसाद भंडारीले राज्ये का निकाय हरू बिश आपसी समनेन नहुदा बजार मा समस्या देखियेको बतायू नू भयू माग रापुर्ती को समनेन का आधार मा उपभघ्ये वस्तुको मुले राज्येली निरधारं गरनो परने वहां को भनाय उपभघ्वता अधिकार करमी माधवती मिल छिनाले, उपभघ्वता हित का लागी वजार को एका अधिकार नियंतरन गरन राज्ये गम्भी रुखनो पर ने बताओनु भयो पर ने बताओनु भयो पर ने बताओनु भयो अंचनी एक्से आसी दिन केवादा काने लागा रती शम्षात वंगा बन्नादान पर्ने आवस्था आउंचा आउँ अउंचा आउँछा नेपाल सरकारका बिविन्ना निकाईगा बिज़ागी वाली गुराउंचा आईउचा सामान जाउचे दाउचा आईए तब ये खात्यो बिवाग्तों ले ठाथे विवाग्ता ले चीरियो अले घुरियो ले गुणष्ताला ले तेरे तेर अंतर शम्बन दानी तेना दो गरुष्ट भोली गो तिन बड़ार्यार बद आर्शो था भयन के आहिने, आमि शम्का आउन उस आमि अतुर अपिश्चै अ बुल जा करें नाुट। मोईर थाप करें दिवर थाप हो नुट। सभाढ कंब आप न Iowa 3 हो तेक हमानि मत बाल आनेर लोदी सभाफें मोद 6 मिन गर जींगे स्थाप का धुजिंगी 1998 ऽ। आप नसों को दलसकती कि आमी खुला अथ बदार अततकि खुल्ला बजार नितिमा जानु वनेको ब्यवसाई यहला शारे थोड़नु वने के वाईजा वो किये वने बजार को बस्तु को मुल्य बजार निदान करता छा मागर आपुर्थी को समुन्य को आदार मा मुल्य निदान हुन्छ तरो। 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 क क्यो मुल्य निदाण कर акकरी। क्यों का सब्धार राये निया केड़न कर सू ost धरीक। तर्शन का यह केसा का हदी हमा लृड मुल्य निया मुल्य सूसा शटीी कर से असिए। ज button की अधिल नियातिन गत्वकत हो थे हम हम आदो थे ँस देख। अमरे यहदा उखान पाइंच एक थोकी शुकी स्वाय थोकी नदी बहाजे गर्दा जब सम्म उपवता ये तर सुच्वच बजार कायम गर्ना को निमित्ट बजारमा होनी एका दिगारपुन बेपारी किर्या कलाप, कानुदर अनिशी बेपारी किर्या कलाप, लाई नियंद सर्कार का निकाया हो, अई पुड़ा बास्ते गर्दा हानिये सर्कार प्रदे सर्कार असंगे सर्कार क्यो मातरत बिवने निकाया हो शम्मय ने तक ब्रहती आर शेक्छा, उधारम कर लागी, बारीजी आपूटी तथा उपवता सम्मने चने बिभाग, उच्छिए मेंदर विजास नागारे मा अजय को चाहिना, अज़को दिन लगे अज़्को दिन सम्म, अम्रों प्राक्टिस के वाए हुनार, मुळ्य को नियमन करने, हम ले, खुला आज़्या आजी खुला आजा बिवस्ता चे जे खुला अंगार करने, अधिकार संपन्न मुल्य को नियमन करने, मुल्य को पिशेशन करने रा मुल्य निदान करने कमसे कम नागरिको जिबन संपनां पानच संपना करने पर चाहिए मां छें सरकारले मुल्य को पेंच मार्किंगा नहीं पर चाहिए चाहरा बाए बजार, असार्थे चाहरा बः आज आज आमिले काफुन मा बसे आथा काफुनों मा पशे राम के पोगा करा हुए। इस कारनले मुल्ले को नियमन करने बीशेन करने 120हारास समय शामाञ हुआ करने मौने तो समय राबातर मँल्ले राक्ते हो हुआ ACTY ऐमनले 20हों बड़िवरणी करने करें आएमी ले प्राइस अनलासित गरनें गाए चाने, उचो हमेंद्र में उच्वा को बनें आवा शेक्चा अरगो मौत अपुड़ां करक्टे यो कुनाल बाने, यो जती पनी समस्य आओ आयो आयो आयम पनी समसे समधें गरां करां नहीं मंत्रारे शल्पलमाइंगार बंचों, प्रणावन दिंगार बंचों, मेडियामाइंगार बंचों, तो जो उप्योगाने बर्गाछा, सामने नागरी, तो नागरी ले अनुपुदिगाना पाप आप आउस्ता चाहिदा चीने तो अको सरकार को आपन्तों मने गरी, आप पूर्च निती पव्योद्य नाथना आप आप सेख़ा कुन गाउमा, कुन पालिगामा, कुन जिल्लामा, के उतपादान बढ़ी बहाँचा, कुन उतपादान, कुन महिनामा कती हुँँँचा सब्यारियो वीकहनु नाधतियांक, सब्यूत्योतलों किससे, इस district घंटिकाश्योतलों कि रोक्तियोतलों क發現 व whats भी 숫स्योतलों कि सब्सक्योत sw hills, घ्लारियों कारीव० विकाश्योत्योय करस मेंतुरों कि पुट्वियोतलों कि दूte उतियो मन्त्रón, अर्थमंत्राईब, भू पालिक हमा पुन महेना में से उतपाधन हों अबलापुचा है बाइधकमा समीटां है सदस्टी हरले बजार अनुगमन लाई निरंतर गर्णुपर ने उपभगता अधिकार का लागी आवसेक निती नियम परिमार्जन गर्णुपर ने लगायत का सुझाब दी एका छन। अहिले सम्मब बाके जिलामा उपचार का लागी लियाई एका घायते को संख्या 49 पुगे को हो। भेरी मैं लियाउने तयारी गरियेको अस्पताल का सुझना अधिकारी नरेस्ट्रेस्टले जान कारी दिये। जाजर कोट्र रुकुम पच्छिम का भुकमप परभावित हरु का लागी राहत सामागरी बोकेर भारती सेना को जहाज नेपालगंच बिमान इस्तल्मा आएको छो। आइतबार भुकमप परभावित का लागी राहत सामागरी बोकेर भारती सेना को जहाज नेपालगंच बिमान इस्तल्मा अबतरण गरेको थियो। प्रम्त्रन करे का थिये। प्रम्त्रन करे का थिये। जाजर कोट माँ 25 र रुकुम पच्छीमा 28 जना बाल बाली का ले भुकम्प मापरी ज्यान गुमाये का जाजर कोट का प्रहरी प्रमुख प्रहरी नाइब उपरिक्षेक संतोसों रोकाले जान कारी दिनु भयो। वहाका अनुसार दुबै जिलामा गरी ज्यान गुमाउने जन्डई आधा बालबाली का रहेका छन। जाजर कोट मा ज्यान गुमाई का 105 मदे बालक 27 र बाली का 23 रहेका रोकाले बताओन। भयो। रुकम पछिमा भुकमपमा परे बाउन जनाले ज्यान गुमाई का 28 जना बाली का रहेका जिला प्रहरी प्रमुखन नम्राज भट्राईले जानकारी दिन। भयो। जाजर कोट का भुकमप पिडित हरुले अचै पनी रहात न पायेको गुनासो गरेका छन। परिवार का 4 सदसे गुमाईन। भयेका नलकाट नगरपाली का छ गलाकली का सेर बहादुर राउले अहिले सोक संगई गाउमा भोग पनी शुरु भयेको बताऊन। भयो। मानिस मरेको सोक संगई रात काटाउन चान। र पेट भर्नका लागी खाना न पायेर गाउमा समस्या आएको छौ। नलकाट नगरपाली का मा साथ हजार भन्दा बढ़ी पालको आउसेक परने भय पनी अहिले सम्मद 255 मात्र पुगे को नगरपाली का को योजना साखा का प्रमुख नाराइन खत्रीले बताऊन। भयो। बाल वाली का सुदकेरी बिर्द बिर्दा तथा बिर्यामी हरुपनी खुला आकास मैं बस्न बाध्धे भये का छन। राहत समागरी प्राप्त हुने रपरभावी छेत्र माण पठाउने काम भई रहे कोले, आज देखी सभई छेत्र मा राहत बितरन हुने जिल्लाप परशाचन कारे लए जाजर कोट्टे जनाय कोचया। रुकुम पच्छिमा पने आज देखी रहाद बितरन थप तीब्र हुने जिल्ला परशासन कारेले रुकुम पच्छिमले जनाएको छा गुल्मी मा एक पसल मा आगलागी हुदा 35 लाख रुपया बराबर को छेतीब हैको छा गुल्मी धरबार गाउपाली का साध फेदी मा गयराती टोप बहादुर बसनेत को किराना पसल राखेको घरमा आगलागी हुदा दुई ओटा मोटर साइकल सहीत पसल का सामान जल्ले का जिल्ला परहरी कारेले गुल्मी ले जनाएको छा आगलागी हुदा नगत दुई लाख रुपया साइट सुन चामल र लत्ता कपडा लगाईद गरी 35 लाख रुपया बराबर को छेती भयेको प्रहरी ले जनाएको हो गईराती बार बजे तीर लागेको आगो दमकल इस्थानियर प्रहरी को सहग मा चार घंटा पछी निभ्याईएको थियो थप अनुसंधान भई रहेको जिल्ला प्रहरी कारेले गुल्मी का प्रहरी उपरीक छेक नबिन कीशोर परधान ले बतावनो भयो अब और्थ समचार सियर बजार आज दोहरो अंकले बढ़ेको छा ही जो आयतवार साड़े 21 अंकले घटेको सियर बजार परिशुचक नेपसे आज 21.30 अंकले बढ़ेर एक हजार आड़ सर्चालिस दसमलब चोवर्न बिन्दु मा अपुगेको छा आज सबै समचार आज दोहरो अंकले बढ़ेको छा समगरमा बजार बढ़ेको दिन लच्मी लगुबित र बी नेपाल लगुबित को सियर 4.30 अरालो लागेको छा आज 25 लाग पस्पर्न हजार कित्ता सियर 93 करोड 99 लाख रुपयामा कारोबार भएका छन सबै भंदा धेरे सोल्टी होटेल को 6 करोड 43 लाख र सोनापूर मिननल्स आंड आइल कमपनी को 5 करोड 22 लाख रुपया को सियर किन बेज भएको छा नेपाल दूर संचार प्रादी करन ले आज देखी मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट सिस्टम MD-MS प्रनाली पूर्ण रुपमा कारेनेल मा ल्याउंद दै छ MD-MS आज देखी पूर्ण कारेनेल मा आउने र पण्नाली मा दरता नभायेका मुबाईल मा दूर संचार सेवा बंदगरन सुरूगणे प्रादी करन ले जनाएको छ आजर आती नौ बजे देखी केही महंगा मोबायल मा सेवा बंद गरेर तेसको कारेने नथालने प्राधिकरन को तयारी छ अहिले सम्म, MD, MS मा दर्ता नगरी जलाये का आइफोन 15 सिरीस का जहंडई 2468 सेट मा आज़ा देखी दूर संचार्शेवा बंद गने प्राधिकरन लिए जनाये को छ अब अंतराष्टिय समचार इजराइल ले उतरी गाजामा निकै महत्तपुर्ण आक्रमन गरेको जनाये को छ रिपोट का अनुसार उतरी गाजामा आइतवा ठूलो मात्रामा हमला रहावाई हमला गरीएको थियो इज्राइली सेना का अनुसार सेनाले गांजा सहरलाई घेरे र उत्तरी र दच्छेन गांजामा विभाजन गरेको छो इज्राइली सेना गांजा को भू मद्दे सागर को तट मा पुगेको छो तेस्ते इज्राइले अजय पनी उत्तरी गाजा र गाजा सहर का बासिन्दा हरलाई दछिणी तीर जान को लागी एउटा करीडोर परतान गरी रहेको छो इजराइले गांजामा भीशन आक्रमन जारी राखे र उत्तरी गांजार र गांजा सहरमा जमिन आक्रमन जारी राखने सेना को भनाई छा गांजा इस्तित हमास को स्वास्ते मंत्रा लेले अक्टोबर साथ एता गांजामा दस हजार मानिस क्यों मिर्ट्यु भाई को जनाएको छ़़ अब खेल समचार फिपा विश्चोकप 2026 को चनोट अंतरगत दोस्रो चरण को खेल का लागी नेपाली राष्टिय फूटबल टोली परशिन छेडमा बेश्त भाय का छन दोस्रो चरण अंतरगत नेपाले एमन र युएई संग पर्थिस्परदा गरने छा नेपाल का मुखे परशिचक भिन सेंजो अलबर्टो एनेस ले छनोट का खेल का लागी 26 खेलाडिलाई राखे र परशिचन गराई रहेका छन नेपाले कार्थिक 30 गत्ते युएई संग उसाई को मैदान मा खेलने छा भने मंसीर 5 गत्ते कार्थमंड को दसरत रंग सालामा एमन संग खेलने छा नेपाल का मुखे परशिचेक भिन सेंजो अलबर्टो एनेस ले छनोट अंतरगा दोसरो चरण को खेल का लागी राम्र तयारी भई रहेको बताए तेस्ते रास्टे फोलबल टोली का डिफेंडर अननत तामांग ले बंद परशिचेर मा बशेको 15-20 दिन मा तयारी राम्र भई रहेको बताए लाओ संग खेले का बाहे केही नया खेलाडी हरू टीम मा रहेको रूनी हरू पनी सेट भई रहेकाले राम्र नतिजा आओने उनको बिश्वास्थ पीट थीज़ हालूले में शक्यां लावस्वास्ट बरी बetchन Самीर 5-20 दोब भी कि ये नतिजा O है रहेंजी लुझे हो बंदाने से लुगन दिखेंगर प्रशपफ्री वास माख मार में कि रहसें में को कि अबया प्योल।, य हम नहीं को चाहते बाज़े, फिस लिए नहीं पिरनी नहीं पसे गुब बड़ा है जड़ाओाने को अपिर्टाहिब्स क को चाहते हैं, विस इतादाले को आपी पास्टाब। वोने पुट एक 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 और लोक दान, तो गुट सरी फॉर उन्ट चानल, यह रखते हैं जो जा कि आए हम धरा, प्सक्रावस प्रीछों हम एक डिप तो प्सक्टा नहां से प्राइब कि एक प्राइब यह लगए मैं अव्हा है कर चांव कर दो गोडिए अव्हां कर दो अवाज है, कर प्रप एंश है कि आपकतरी आपकेर, कर दो कर दो आपकर में, क्शैज़ा नहीं, क्षील, को कुछ लगात्री कर दोच आपकतरी अव्हां क्यादीर एक्दम है राम्रो तयारी भायराचा अमें पंडर बिस्तिन भाय आमें ट्रेनिंग केंपा बशेगाई अग्दम राम्रो भायराचा ट्रेनिंग फ्लस लाउसां को जीत लेचे अमें एक्दम मोटिबरेट शुम आउने गेमेरू तफ शा तर अम्रो ओम्मा बागो आम्मा पन नाया प्लेयर अउने क्रम जारेने राँंचा अलि कती टाइम पाउंचा बन्ने खुरा ओ एन तर लावसां को मैच माचे अल्रीडी अल्मस्ट थे टीम चा बनमा थे टीम चा प्लस तिन चार जाना नाया खिलाडियर उरूने राम्रो उन्चा वाह आरो सेट बाई चान नेपाल लेप रारंबिक चरण मा लावसलाई दुई लेको खेल मा समगरह, दुई एकले पराजित गरदेई, दोस्रो चरण मा इस्थान बनाएको हो。 खेल समचार संगई हामी जी नेपाल निउसको अन्तेमा आई सके का छों जान्द जान्दाई प्रमुक समचार का सिर्षक खरू पूर्ण एक पटक साना रमजोला उध्यो घरू नेपाल को अर्था तंत्र को मेरू डंड भये को राष्ट पति पोडेल को भनाई ठूला चुनोगती समाधान गर्ने बलियो आधार उधम सिल्ता भये को दाबी कोशी प्रदेश सरकार लाई दियेको समर्थान फिर्ता नलीने एमाले को निर्णाया परदेश सरकार वाट फिर्ता भये पनी समर्थान भने जारी राजे का नितिक तुरुटी का कारण उपभगता हरू अन्यायेमा परेको उपभगता वाधिकारी कर्मी हरू को भनाई बजार को एका अधिकार नियंत्रन गर्न राजे गंबीर हुनु परने जिकीर गाजा सहर लाई घेरे रद्वी भागमा विभाजन गर्ने इस्राइल को भनाई भीशर आक्रमन जारी राखने रा उत्तरी गाजा र गाजा सहर मा जमीन आक्रमन जारी गर्ने रफी पापिस्चकव खेल का लागी रास्टे फुडवल टोली पर सिच्छन मा बेस्त दोसरो चरण अंत्रकत नेपाल ले एमन र युए इसंग परतिस्परदा गर्ने प्रमुग समचार का सिर्शक संगई ओहिले का लागी जी नेपाल निउस सक्यो ताजा समचार र मनरंजन का लागी जी नेपाल 4K टेलिविजन हेर्दे गन होला नमस्कार